दीपिका पादुकोड की फिल्म छपाक अपनी रिलीज से पहले ही मुश्किलों में फस्ती जा रही है। इस फिल्म को लेकर सोसल मीडिया पर पहले से ही काफी हंगामा चल रहा है। और अब ऐसी अटेक सर्वाइवल लश्मी अगरवाल की वकील अपर्ना भट भी फिल्म के मेकर्स से नराज हो गई है। और उन्होंने इस फिल्म के खिलाफ कोट में याची का ताखिल कर दी। चपाक फिल्म में क्रेडिट देने को लेकर लगाई गई वकील अपर्ना भट की अरजी पर पतियाला हाउस कोट ने अपना फैसला सुरक्षित कर लिया। कोट दो घंटे बार यानि एक बजे अपना फैसला सुनाएगा। पतियाला हाउस कोट ये भी तै करेगा कि चपाक की रिलीस पर रोक लगाई क्यो जा रही है। दीपिका पादुखोण की फिल्म चपाक की रिलीस की रोक की मांग को लेकर दिल्ली के पतियाला हाउस कोट में याची का दाखिल करवाई गई। वकीर अपर्ना भट ने इस याची का को दाखिल किया। आपके वकील के मुताबिक उन्हों कोई पैसा नहीं चाहिए। और विक्किवल फिल्म दिन्देशक के दिये गए वादे की अनुसर क्रेडिक चाहती है। अपर्ला को साथ जन्वरी को उन्हों पता चला कि उनकी कोई क्रेडिक नहीं है फिल्म में। उन्हें आप जन्वरी को जवाब मिला कि हम फिल्म को रिलीज के बाद इसका ध्यान रखेंगे। फेस्बुक पर लश्मी की वकील अपलनाभट में लिखा था कि कैसे वे इस बाद से नराज हैं। कि फिल्म छपाक के मेकर्स ने उन्हें अपनी फिल्म में कोई क्रेडिट नहीं दिया। उन्होंने ये भी कहा था कि वे इस मामले में कानून की मदद लेंगी। साथी उन्होंने कहा कि वे दिपीका पादुकोड और पाकी लोगों के बराबरी की नहीं है। लेकिन इस मामले में वे चुप नहीं बैठेंगी। बता दे कि फिल्म छपाक के चर्चे हर तरफ हो रही है। इसका कारण दिपीका पादुकोड का दिल्ली की जवाहला नहरू युनिवस्टी JNU जाकर विरोत परशन में भाग लेना है। सोशल मेडिया पर जहां कुछ लोग दिपीका की तारीफ कर रही हैं तो वही कुछ छपाक को बॉयकॉट करने की बात भी कर रही है। फिल्म चपाक की बात करें तो ये दिल्ली की एसिट अटैक सर्वाइवर लश्मिय अगरवाल की जिन्दुगी से प्रहरित है। फिल्म में तिपीका पादुकोड शंग, विक्रांत मैसी, अंकित बिष्ट, संग अन्य एक्ट्रिस है। मेकना गुलजार के निंदेशन में बनी फिल्म चपाक 10 चन्वरी को सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है।